नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल EXAMgyan Mantra में। तो देखो, यूपी टीईटी एग्ज़ाम, इससे रिलेटेड आप सभी के बहुत सारे क्वेश्चन मेरे पास आ रहे थे, ठीक है, बुक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे थे। साथ ही साथ आप लोग पूछ रहे थे कि सर आप किसी जेन्युइन बुक को बताएं जिसको पढ़ के हम लोग अपने सिलेक्शन को पक्का कर सकें। जो 150 नंबर का आपका पेपर होता है उसमें से जो भी क्राइटेरिया रहता है उसको भी पास करें, साथ ही साथ कुछ स्कोर एक्स्ट्रा भी तो करें, ठीक है। क्या, क्योंकि देखिए क्राइटेरिया को ही पार करना आपका लक्ष्य नहीं है, आप अच्छा खासा स्कोर करें। इसके लिए मैं आपको बुक सजेस्ट करूंगा, मेरे अकॉर्डिंग जो वन ऑफ द बेस्ट किताबें हैं जो आपके सिलेक्शन को, ठीक है, बिल्कुल पक्का करने वाली हैं। क्लियर। साथ ही साथ दोस्तों, जो भी मैं आपको किताबें या गाइड बताने वाला हूं उनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वहां से जाके आप अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट से उनको बाय कर सकते हैं, या फिर आपके नज़दीकी जो भी बुक स्टोर रहेगा आप वहां से भी जाके उनको ले सकते हैं। क्लियर। साथ ही साथ देखो क्या है, बाढ़ आई है एक तो आपकी, हाँ ठीक है, कोई आपको ये पब्लिकेशन बताएगा, कोई आपको वो पब्लिकेशन बताएगा, कोई कहेगा एक हिंदी की ले लो, एक संस्कृत की ले लो, ठीक है, एक बाल विकास की ले लो, एक बाकी जो भी सब्जेक्ट है उनकी ले लो, कोई कहेगा प्रीवियस के ये, आ, ये पब्लिकेशन है, इसमें प्रीवियस के पेपर दिए गए हैं, ये ले लो। तो उससे हट के कंप्लीट गाइड के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है, जिसमें आपका पूरा जो भी सिलेबस रहता है उसके अकॉर्डिंग दिया हो गया, उसमें स्ट्रेटजी भी आपकी बताई गई है कि पिछले जो भी पेपर हुए हैं उनमें कितने कितने क्वेश्चन किस किस टॉपिक से पूछे गए हैं। साथ ही साथ आ, इस किताब वालों ने देखो क्या है, सिलेबस को डिटेल में एनालाइज किया है इसका, ठीक है, अच्छे से देखा है कि पिछला जो पेपर हुआ था तो कहाँ पूछा गया था और उसके पहले जो पेपर हुआ था तो कैसा क्या पूछा गया था, उसके अकॉर्डिंग ही उन लोगों ने किताब प्रिपेयर की है, ठीक है। और अगर आप इसको पढ़ेंगे अच्छे से और अपने 28 तारीख को होने वाले, 28 नवंबर को होने वाले पेपर को देंगे तो जाहिर सी बात है आराम से सिलेक्शन आपका वहाँ पे हो जाएगा। क्लियर। चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। साथ ही साथ जो लोग चैनल पर नए हैं सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होंगे आपके एग्जाम से रिलेटेड आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे सबसे पहले। चलिए तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं चक्षु पब्लिकेशन की यूपी टीईटी एग्ज़ाम 2021 की कंप्लीट स्टडी गाइड के बारे में, ठीक है। वन ऑफ द बेस्ट मैं क्यों कह रहा हूँ, आप इस वीडियो को अपना थोड़ा जो इम्पोर्टेंट टाइम है पाँच मिनट, ठीक है, निकाल के इसको पूरा एंड तक देखना। मैं आपको बताऊंगा इसमें दिया क्या क्या गया है, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये किताब क्यों हो जाती है, ठीक है। तो पेपर फर्स्ट के लिए है, ठीक है, जो आपका कक्षा एक से पाँच तक के लिए होता है इसके लिए है। इसमें आपका बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र दिया गया है, हिंदी दिया गया है, इंग्लिश लैंग्वेज दिया गया है, आपका गणित और पर्यावरण अध्ययन सब कुछ इसमें कंबाइंड किया गया है। और तीन हज़ार प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मिल जाएंगे आपको। यूपी टीईटी का जो भी सिलेबस रहता है उसको आपका थ्योरी जो भी रहती है सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरी मिल जाएगी, और पिछले दो हज़ार अठारह और दो हज़ार बीस का सॉल्व पेपर भी मिल जाएगा यूपी टीईटी का आपका इसमें, ठीक है।
आगे दोस्तों इसमें हम लोग देखें तो इसका सिलेबस वगैरह दिया गया है, ठीक है। तो इसमें देखिए कवर क्या क्या किया गया है। सबसे पहले बाल विकास की तरफ आ जाते हैं, बाल विकास एवं शिक्षण विधियाँ में। तो यहाँ पे विषय वस्तु है बाल विकास की पूरी, इसमें आपको पॉइंट और ठीक है मोस्ट इम्पॉर्टेंट जितना भी है सब कुछ इसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब आगे चलें तो इसमें देखिए आपको भाषा यहाँ पे हिंदी दिया गया है। उसके बाद भाषा विकास का अध्ययन, ये आगे बढ़ते हैं हम लोग तो इंग्लिश दिया गया है, ठीक है। और उसके बाद अगर हम लोग देखें तो ये संस्कृत दिया गया है, ठीक है। संस्कृत विषय वस्तु ये आपका इंट्रोडक्शन संस्कृत का, और जो भी है इसमें भाषा विकास का अध्यापन वगैरह, एक गणित का आपका पोर्शन दिया गया है यूपीटीईटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट रहता है। आगे देखो दोस्तों इसमें पर्यावरण अध्ययन आपको पूरा मिल जाएगा, ठीक है। इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र एवं पर्यावरण इसमें जैसा कि आपको दिख रहा है। साथ ही साथ ये इसका आपको एक विश्लेषण, इसका एक ठीक है विश्लेषण चार्ट मिल जाएगा कि जो भी पिछले एग्जाम्स हुए हैं उसमें किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन कहाँ से बार बार पूछे गए हैं। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए यहाँ पे बाल विकास का दिया गया है, जैसे कि 2013 में ये आपका बाल विकास का अध्याय था, बाल विकास अर्थ, आवश्यकता, महत्व, क्षेत्र और आ, ये आपका अवस्थाएं, ठीक है। तो ये आपका 2013 में इस इस वाले टॉपिक से, इस वाले चैप्टर से 10 क्वेश्चन पूछे गए थे। ये 9, इसमें 5, इसमें 0, इसमें 7, इसमें 6, इसमें 5। आपको पता है बाल विकास के 30 क्वेश्चन आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग ही पूछा गया है, ठीक है। ठीक है, यानी बाल विकास में अगर 30 क्वेश्चन आए तो 30 में से 10 इसके, ठीक है, उसके बाद 9 इसके, 5 इसके, 7 इसके। आगे अगर हम लोग बात करें हिंदी में तो हिंदी का पूरा इसका विश्लेषण दिया गया है, बाकी पूरे सब्जेक्ट का आपको विश्लेषण मिल जाएगा। वन ऑफ द बेस्ट मैं इसीलिए कह रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद ये आपके सॉल्ड दो पेपर मिल जाएंगे 2020 के और 2018 के। उसके बाद ये सिलेबस दिया गया है कि कहाँ से कहाँ तक हम लोगों ने क्या क्या कवर किया है, क्लियर। और ये इसके बाद आ गया आपका UPTET सॉल्ड पेपर 2020, ये उसके बाद 2018 का आ जाएगा आपका पेपर, क्लियर। ये इस प्रकार से इसमें थ्योरी, परिभाषाएं वगैरह जो भी रहता है वो आपका कवर किया गया है। आपका ये भाग, ठीक है, बाल विकास का भाग प्रथम दिया गया है, आज चैप्टर इसका फर्स्ट है, ठीक है। चाइल्ड डेवलपमेंट, बाल विकास का इतिहास दिया है इन लोगों ने, डेफिनेशन जो भी इंपॉर्टेंट होती हैं सभी डेफिनेशन, फैक्ट जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। क्योंकि कॉन्सेप्ट और फैक्ट आप जब पढ़ के जाएंगे, थ्योरी से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। उसके बाद इन लोगों ने एमसीक्यू भी अच्छे खासे आपको दिए हैं, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं सारे कवर किए हैं, क्लियर दोस्तों। चलिए तो दोस्तों ये कंप्लीट गाइड है आपकी, ठीक है, ये कंप्लीट गाइड है आपकी UP TET exam के लिए। डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से जाके आप इस कंप्लीट गाइड को ले ले सकते हैं। One of the best guide है मेरे अकॉर्डिंग तो ये, ठीक है। अगर आप UP TET exam 2021 की तैयारी कर रहे हैं, इसको लेके आप श्योर सिलेक्शन है आपका, अगर पढ़ेंगे ईमानदारी से, ये नहीं कि किताब ले ली और रख दी, अरे अब बस अब तो सिलेक्शन हो जाएगा, ये मत करना इसको लेके। और अगर आप पढ़ते हैं जेन्युइन तरीके से तो आपका सिलेक्शन यहाँ पे श्योरिटी के साथ हो जाएगा। क्लियर? चलिए चलिए मिलते हैं दोस्तों फिर अगली वीडियो में। जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। Have a great day.